हेलो दोस्तों, सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है। जैसे जैसे सर्दियां और कोहरा बढ़ने लगता है और गाइस धूप नहीं निकलती है तो क्या होता है ऐसे टाइम पर? आपने देखा है क्या होता है? ऐसे टाइम पर इंसान के हाथ पैर सूज हाथ पैरों में सूजन, उनके हाथ पैरों की उंगलियों में सूजन आने लगती है और इनमें काफ़ी दर्द रहने लगता है। इन पर नील भी पड़ने लगते हैं गाइस, देखा होगा आपने। और इनमें हल्की हल्की खुजली भी होने लगती है गाइस। हल्की हल्की खुजली ये आपको परेशान ज़्यादा करती है, होती तो हल्की है और हल्के हल्के से ये बढ़ भी जाती है। और गाइस जिसके ये होती है परेशानी, उसे चलने फिरने में भी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। इनमें एक प्रकार का दर्द भी रहने लगता है। और गाइस मैं आज आपको बताऊंगा इन सबसे बचने के लिए आपको चार पांच फार्मूले घरेलू नुस्खे बताऊंगा जो बहुत ही सिंपल हैं, जो आपको आपके घर पर ही ये सामग्री मिल जाएगी गाइस। और गाइस एक ज़रूरी बात, अगर आपने मेरा चैनल my ayurvedic tips 2 अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें, कमेंट करें। और गाइस इस बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी जो भी वीडियो है आपके पास सबसे पहले पहुंचे और उसको फ़ायदा और उसका आप फ़ायदा उठाएं। और गाइस इसे शेयर भी कर दें, अगर कोई व्यक्ति बेचारा इस प्रॉब्लम में फंसा हुआ है तो उसके पास अगर ये वीडियो पहुंचेगी तो वो है ये नुस्खे करके ही देखे, उसे बहुत ही लाभ मिलेगा। वह इन सब घरेलू नुस्खों को यूज़ करे। और गाइस मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि किस तरह और क्या-क्या चीज़ें हैं जिनको हम इन प्रॉब्लम में यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको लेनी है मटर। मटर आपको हरी मटर जो आपको मार्केट में मिल जाएगी, हरी मटर आपको मार्केट में मिल जाएगी। इसको थोड़ी सी मटर को लेकर पानी में उबाल लेना है। गाइस करना क्या है, हमें थोड़ी सी मटर लेनी है और पानी में उबाल लेनी है। पानी हल्का गुनगुना रह जाए जितना आप सह सकें, क्योंकि सूजन होने के कारण हम सह नहीं पाते हैं। इसलिए आप अपनी मर्ज़ी अनुसार जितना आप गुनगुना गर्म सह सकें उतना आप सह इसे गर्म कर लें। और इससे अपने हाथ पैर जहां आपके सूजन आई हुई है, खुजली है, वहां पर आप हाथ पैर धोएं और उन्हें थोड़ी देर उस पानी में रहने दें। नंबर दो पर है सलगम। सलगम आपको 50 ग्राम सलगम लेनी है और उसे एक लीटर गर्म पा एक लीटर पानी में उबाल लें। गाइस एक लीटर पानी में उबाल लें और आप इसे जितना आप सह सकते हैं उससे थोड़ा ज़्यादा गर्म पानी लेना है और आपको उस पानी से हाथ पैरों हाथ पैर जहाँ पर आपके सूजन है, गाइस जहाँ पर आपके सूजन है, खुजा रहे हैं, उन को, उन हाथ पैरों को हाथ में या पैर में जो भी है उस पानी में डाल दें। इससे आपको हाथ पैरों को जो भी चीज़ है, हाथ है या पैर है, काफ़ी हद तक सूजन या एलर्जी से बहुत लाभ मिलेगा। नंबर तीन पर है गाइस फिटकरी, फिट फिटकरी। आजकल देखा हो ज़्यादातर पानी में हाथ पैर ज़्यादा ज़्यादा देर तक हम हाथ पैरों को अपने पानी में रखते हैं तो ठंड के कारण हाथ पैरों में सूजन आ जाती है। हाथ पैरों में सूजन आने के कारण एलर्जी सी उत्पन्न हो, हो जाती है। तो गाइस हमें करना क्या है, हमें पानी पानी लेना है और उसमें फिटकरी डाल देनी है और उस पानी को उबाल लें। उस पानी को उबाल लें और इस पानी से अपने हाथ पैरों को धोएं। अगर जहाँ पर ये आपके सूजन आ चुकी है और गाइस सूजन आने के कारण एलर्जी भी है तो वो भी आपकी ख़त्म हो जाएगी। आप पाँच एक मिनट तक इन्हें जहाँ पर आपके सूजन है, हाथ है या पैर है, उसे इसमें पानी में रखें। गुनगुना पानी रहे जितना आप सह सकें। नंबर चार पर है गाइस सरसों का तेल। अगर आपके पास इन चीज़ों, इन तीनों चीज़ों में से कुछ नहीं है, नहीं फिटकरी है, ना सलगम है, नहीं मटर है, तो आपको करना क्या है, आ, चार चम्मच सरसों का तेल लेना है और एक चम्मच पिसा सेंधा नमक लेना है। सेंधा नमक वो होता है जिसे व्रत में यूज किया जाता है गाइस, व्रत में यूज किया, किया जाता है। तो इन्हें चार चम्मच सरसों का तेल और एक चम्मच पिसा हुआ सेंधा नमक मिक्स कर कर गर्म पानी वो गर्म कर लें। गर्म करने के बाद जहाँ पर आपके सूजन है और जहाँ पर खुजहट है वहाँ पर आपको हल्के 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 हाथों से लगाकर मसाज करनी है। मसाज करने के बाद फटाफट इसे फटाफट से आपको मोजे पहन लेने हैं और सो जाएं। और गाइस ध्यान रहे ये चीज़ आपको रात में ही करनी है, क्योंकि आदमी दिन भर में घूमता है फिरता है और हाथ पैर गीले भी होते हैं। रात में आदमी सो जाता है तो गीले नहीं होते, नहीं घूमता है। ऐसा करने से आपको गाइस तीन चार दिन में ही आपको बिल्कुल लाभ मिल जाएगा। ये उपाय करने, ये उपाय याद रहे रात को ही करने हैं। इन चारों उपाय में से कोई भी उपाय आप कर सकते हैं, इससे आपको काफ़ी राहत मिलेगी। उम्मीद है कि आपको ये मेरे चारों उपाय घरेलू नुस्खे पसंद आए होंगे और ये बहुत ही इजी हैं और ये आपके घर चारों आपके घर पर ही मिल जाएंगे।
और यह आशा करता हूँ गाइस, उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको कैसी लगी, आप मुझे कमेंट में लिखकर भेजें और अगली वीडियो का इंतज़ार करें। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजें। लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें गाइस।